हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें और Health और Homeopathy से संबंधित सारी जानकारी पाएं और बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें। नमस्कार, मैं डॉक्टर कविंद्र आप सभी का स्वागत करता हूं एक नए वीडियो के साथ अपने इस चैनल Homeopathyworks में। दोस्तों, आज मैं आपसे बात करूंगा कोरोना डाइट के बारे में, यानी कोविड नाइन्टीन संक्रमण के इस दौर में संक्रमण से बचने और Immunity बढ़ाने के लिए क्या-क्या खाना चाहिए। अगर बात करें healthy diet की, तो उसके लिए टिप नंबर फर्स्ट है कि खाने में आप सीजनल और कलरफुल सब्जियों का ही प्रयोग करें और इन सब्जियों को आप स्टीम करके या फिर उन्हें सैलेड की फॉर्म में यूज करें, जिनसे इनमें उपस्थित विटामिन्स और मिनरल्स डिस्ट्रॉय नहीं होते और यह आपकी Immunity भी बढ़ाते हैं। अगर बात करें healthy diet के बेसिक रूल की, तो वो भी यही है कि आपके खाने की प्लेट के आधे हिस्से में सब्जियां हों। अब अगर बात करें healthy diet के टिप नंबर टू की, तो वह यह कहता है कि आपके खाने की प्लेट के वन थर्ड हिस्से में प्रोटीन होना चाहिए। अगर बात करें वेजिटेरियंस के लिए प्रोटीन के क्या-क्या ऑप्शंस हैं, तो दालें, दही, दूध, पनीर को अपनी डाइट में वह शामिल कर सकते हैं। बात करें नॉन वेजिटेरियंस के लिए, तो अंडे, मछली, चिकन को अपनी डाइट में ऐड ऑन करें। इसके अलावा अगर बात करें ग्रेन्स यानी अनाज की, तो कोशिश करें कि साबुत अनाज ही अपने डाइट में इस्तेमाल करें, जैसे कि चोकर वाले आटे से बनी रोटी, मल्टीग्रेन्स आटा, दलिया, ओट्स या रागी को अपने डाइट में इस्तेमाल कर सकते हैं। दिन भर की डाइट के साथ आप फल भी यूज़ करें और डायबिटिक लोगों की अगर बात करें तो दिन में कम से कम दो फल ज़रूर लें और नॉन डायबिटिक पर्सन्स के लिए दो से चार फल दिन भर में ले सकते हैं। और फल लेने का तरीका यह है कि फल को खाने के साथ ना लेकर दो डाइट के बीच का जो खाली समय है यानी स्नैक टाइम में आप फलों को प्रयोग कर सकते हैं। अब बात करते हैं टिप नंबर थ्री की। दोस्तों, सॉलिड डाइट के साथ साथ आपकी बॉडी को लिक्विड डाइट या फ्लूइड डाइट की भी आवश्यकता होती है, जिसके लिए आप दिन में दो से तीन बार हर्बल मिक्सचर्स या immunity booster ड्रिंक को अपनी डाइट में ऐड ऑन करें। हर्बल मिक्सचर या immunity booster ड्रिंक बनाने के लिए घर पर ही आप हल्दी, अदरक, दालचीनी, सौंफ, अजवाइन का प्रयोग कर सकते हैं। इन चीज़ों को आप हल्के गुनगुने पानी के साथ या फिर बॉयल्ड मिल्क के साथ प्रयोग कर सकते हैं। दोस्तों, आजकल आप एक शब्द काफ़ी सुन रहे होंगे या फिर इस चीज़ को आप प्रयोग भी कर रहे होंगे, जो है काढ़ा।
घर पर ही काढ़ा बनाने की विधि आयुष मंत्रालय भारत सरकार द्वारा बताई गई है, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, जिसको चाहे तो आप लिंक में जाकर क्लिक कर सकते हैं। healthy diet आपकी Immunity को बढ़ाने के लिए, बॉडी की स्ट्रेंथ को बढ़ाने के लिए बहुत लाभदायक है। दोस्तों, यह हर्बल ड्रिंक या herbal mixture immunity booster drink आपकी Immunity को बढ़ाने के साथ साथ बॉडी की स्ट्रेंथ भी बढ़ाती है। लेकिन एक चीज़ का विशेष ध्यान रखें कि इस हर्बल मिक्सचर में ना ज़्यादा नमक का यूज़ करें और ना ही ज़्यादा चीनी का प्रयोग करें, या फिर इनके अलावा आप processed food, packet food, cold drinks या जूसेस का भी कम से कम इस्तेमाल करें। चीनी और नमक बॉडी की Immunity पावर को कम कर देती हैं। अपने शरीर को प्रॉपर तरीके से हाइड्रेटेड रखें, जिसके लिए आप दिन भर में आठ से दस गिलास कम से कम पानी पिएं और पानी का प्रयोग हो सके तो उबालने के बाद ही प्रयोग करें या फिर हल्का गुनगुना पानी भी ले सकते हैं। इसके अलावा आप बॉडी को हाइड्रेट रखने के लिए fresh coconut water, vegetable soup का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में बस इतना ही। फिर मिलते हैं आपसे एक और नई वीडियो के साथ। धन्यवाद।